हेलो एंड वेलकम तो दे स्टूडियो मेंबर्स आइसी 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 बैंक को आज की दिहन में ठीट किया था इसे गैपप और गैपडाउन मेथट के एकॉर्डिंग सब्सक्राइब करेंगे यह मेरी इंपॉर्टन केंडल है यहां से प्राइज मेरा अपसाइट के तरफ ग रहा था कि प्राइज हमारा और भी अपसाइट के तरफ जा सकता है और बड़े प्राफिट सम को देगा यहां पर जैसे आप देख सकते हैं कुछ ए क्रिटिकल सपोर्ट और रेजिस्टेंस पॉइंट्स है इनको अभी हम मार्क करेंगे लाइक डाउंसाइट के जो रेंजे हमें सपोर्ट क्या था ट्रेट करने के लिए और भी ज्यादा फोकस करते हैं आज के टेंडिंग सेशन पर देखिए जैसे कि आज को हम जूम आउट करेंगे तो यहां पर एंट्री स्टॉप लोस टार्गेट सब कुछ आपको नजर आएगा फिलाल जल्दी से हम लोग अप पर बुक में आप देख सकते हैं टोटल जो क्वानिटीज हमारी हैं 800 क्वानिटीज के साथ हमने आइसे इसे परेंग को ट्रेट किया था एंट्री इसके अंदर हमने अपनी ली थी 748.40 पर इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं perfect stop losses जो हमने लगाया थे 745.90 के stop losses थे और profits जो हमने इसके अंदर बुक किया अपने 758.65 पर अपने सभी के सभी profits बुक कर लिया थे okay position book में देखेंगे overall जो अपना आज का profit हमारा 8000 प्लस का profit है जो कि एक decent profit है हमारे लिए market conditions कुछ इस तरह के हैं कि बहुत सारे लोगों ने आज के दिन अपने stop losses दिये होंगे ऐसा अपने experience recording हम बोल सकते हैं so आज की जैसी market में भी हम कुछ नगुछ अपना profit ले कर गए कल हाँ हमारा stop loss गया था लेकिन कल ही हमने अपना stop loss cover कर लिया था recover किया था आए और आगे चल करके अपना आज कहिए ICICI का trade और अच्छी तरह से explain करते हैं और अच्छी तरह से इसको समझाने की कोशिश करते हैं वीडियो को like कीज़ेगा, comments कीज़ेगा ICIC buying के अंदर ये एक अपना support था अब 25th of November की candle देखिए और 26th of November की candle 25th के बाद से price ने काफी बड़ा gap down किया था और gap down दे देने के बाद में price हमारा कई दिनों तक उसी range के अंदर ही travel किया है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ लगभग लगभग one week से ज्यादा और लगभग लगभग two weeks तक price हमारा एक ही range के अंदर travel किया अच्छा जब price gap up या फिर gap down कर देता है इसको थोड़ा सा समझेगा because gap up और gap down में बहुत सारी ब्लांतियां है बहुत सारी confusions होते हैं price action में gap up और gap down को काफी अलग लगत रैसे traders यूज करते हैं जो हमारा अपना मानना है कि prices में दो ही candles important होंगे एक वो जिसने एक high लगाया है और एक वो जिसने एक low लगाया है ऐसा क्या था कि 25 के बाद से ही इसने gap down किया इसने 24 के बाद में gap down क्यों नहीं कर दिया तो हम ऐसा मान करके चलते हैं कि 25th of November की candle मेरे लिए एक important candle होगे तो हम इसका low mark कर लेंगे because ये जो support point था अभी जो हम आप से बोल रहे थे कि price ने gap up किया और gap up के बाद में support करने लगा था तो ये देखे ये gap down था gap down दे देने के बाद में price हमारा इस range में नहीं आपा रहा है यानि कि ये एक order block हमारा बन जाता है पुरी तरह से ये मेरा order block है अब यहां से price अपनी इस range को देखी या तो gap down कर रहा है या फिर gap up कर दिया ये इस range में क्यों नहीं आपा रहा है हमारे लिए ये range एक बहुत important range of point बनती है price ने क्या किया कि gap down दे देने के बाद में यहां से gap up के और gap up के बाद में यहां से देखी supports मांग रहा है और यहीं से ये upset को तरफ travel कर रहा है exact आज देखिए क्या हुआ था कि nifty bank को अगर आप लोगों ने देखा होगा और financial services को देखा होगा इन दोनों की confirmation समने ली थे यहां पर हम नहीं nifty bank का chart open करेंगे और नहीं nifty financial services का ICICI bank को थोड़ा सा और भी अच्छे तरह से समझने की कोशिश करेंगे अब देखिए यहां पर मेरी एक जो important candle बनती है यह तो gap up और gap down की range हो गई हमारी एक important range जो हमारी candle बनाएगी वो है यह वाली candle यह black वाली candle हम exact सिर्फ एक single line draw करते हैं right side में ओके यह black 748.40 यह मेरी एक range निकल करके आएगा यहां पर मेरे लिए यह candle की importance बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है because जिस position पर यह है PS4 method के according हम place shifting करते हैं positions के shifting हुई है और आपको याद होगा कि हमने जो अपनी entry आज के दिन लिये 748.40 पर ली थी 748.40 हमारा यह entry का point बना था price ने क्या किया कि gap up opening दे देने के बाद में देखे यहां से gap up opening दी थी और gap up opening दे देने के बाद में price हमारा इस range पर आया और इसी range से support define करके यह upside की तरफ चला गया दो चीज़ें यहां तक clear हो जानी चाहिए कि एक तो यह gap up और gap down की theory यह just take short है gap up और gap down को बहुत अच्छी तरह से समझना होता है gap up और gap down को अगर हम लोग समझ लेते हैं बहुत सारी problems हमारी solve हो जाएंगी because इसमें काफी सारी techniques होती है gap up और gap down को जो भी traders trade करते हैं इंपॉर्टेंस मालूम होगी gap up और gap down को कैसे trade किया जाता है और किस तरह से इन ranges को हम identify करते हैं तो in short आप यहां पर यह समझ सकते हैं कि इन दो candles को हमने as a support mark किया अपने लिए price ने क्या किया कि support को down side की तरफ है तो वो resistance है up side में है तो इसने क्या किया resistance को support में convert किया अब आ जाते हैं दूसरी तरफ इस एक black वाली candle पर black वाली candle का हम अगर low mark कर लेंगे क्योंकि यह support है five minutes में जाकर कि हमें जो transactions देख रहे हैं अपनी इन ranges के पास में देख रहे हैं हम आपसे हर बार कहते हैं यह भी जो भी हम analysis कर रहे हैं आप लोगों के लिए ही है अगर आप इनसे कुछ सीख रहे हैं तो अच्छी बात है और अगर नहीं सीख रहे हैं तो वीडियो को एक बार या दो बार आप लोग rewind करकर के देखेंगे तो बहुत सारी चीज़ समझ भाएंगे बहुत सारी चीज़ समझ भाएंगे काफी महनत लगती वीडियो को बनाने में आप लोगों तक उसे पहुँचाने में जो हम trade भी execute करें जैसे कोई भी हम trade execute कर रहे है तो इसमें मेरा ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि आप ये वाला profit देखिए मेरा या इसे इसे बैंक हमने trade किया हम इसको explain आपके सामने कर रहे हैं ताकि आप इस trade execution से कुछ ना कुछ सीखो लेकिन ये धहन रहना चाहिए कि कोई भी trade आप execute करो तो उसमें आपके confirmations हो उसमें एक्योरी हो जिसके base पर आप कोई भी trade execute करो वीडियो अच्छा लगता तो वीडियो को जरूर से जरूर like कीजएगा और अपने comments कीजएगा अब देखिए हम आगे की तरफ बढ़ देए अब ये जो higher time frame पर हमने जितनी भी marking scheme को याद रखिएगा 5 minutes में देखिए price ने यहाँ पर कौन कौन से actions किये है morning में अगर आप लोगों ने देखा होगा इस ये इस ये बेंको तो 9.15 की range के अंदर ही ये फसा हुआ है थोड़ी देर तक नहीं ये बहुत देर तक लाइक अगर हम देखिए तो 11 बजे तक ये अपनी range के अंदर ही फसा हुआ है लेकिन ऐसा क्या था कि इस range पर हमें मिली थी confirmations कि जहां से हमने एक trade अपना execute किया था अब volumes की भी ले सकते हैं और prices volume price दोन्यों की confirmations के साथ हमने क्या किया था 748.40 पर अपनी entries को ली थी और जो stop process हमने इसके अंदर लगाय थे 745.90 745.30 का इसी में just हमने क्या क्या 16 पैसा और प्लस कर दिया था अभी 90 में क्या हुआ कि ये मेरा एक swing low बन गया अब अगर price को उपर की दिशा में नहीं जाना है तो ये क्या करेगा वापस आ करके मेरा stop loss ले लेगा कोई भी trade आपका कम confidence है चलिए 5 quantity मार देते हैं ज्यादा confidence है 500 quantity मार देते हैं ऐसा नहीं है management ये बोलता है कि आपकी quantity सेम होनी चाहिए classes के अंदर क्या होता है management को समझाने में करीब एक या दो दिन का समय लग जाता है management बहुत बड़ा बहुत एहम रोल प्ले करता है किसी भी trade execute करने में हमाई लिए हमारा profit बड़ा नहीं है हमारा management कई बार होता है कि 17,000 के profits को हमने 700 के profit 1000 के profit में change कर दिया मेरा 915 के नीचे close नहीं हो पा रहा है और price क्या कर रहा है अपनी volumes को increase करता चला जा ला है ये देखिए volumes को increase कर रहा है price हमारा upside के तरफ shift हो रहा है देरे-देरे मतलब 915 के range को छोड़ नहीं रहा है 915 के range के अंदर ये upside के तरफ shift हो रहा है और इसके अंदर जो volumes है ये increase हो रहा है और इस वक्त का आप Nifty का और Nifty Financial Services का जब आप movement देखोगे तो आपको बहुत सारी confirmations यहाँ पर मिलेंगे जिसको देखते हो हमने ICCA bank को trade किया था हम चाहते तो यहाँ पर भी अपने targets book कर सकते थे बट हमें नहीं मालूम है कि price कि range तक जाएगा और कहां से ये नीचे की दिशा में भूम जाएगा हमारे पास जो actual target थे अब यहाँ पर एक swing देख रहोंगे कि prices ने actually यहाँ पर एक swing बना रखे है यहाँ पर देखे है price अगर इस range तक आता है तो हम यहाँ पर प्रॉफिट को book कर सकते थे because यह एक expected resistance point था एक अच्छा आरा ratio हमको मिलता है आज बहुत बड़ा आरा ratio नहीं मिला हमको just one ratio four मिला है तो price upside की तरफ गया और देखे नीचे की दिशा में गिर गया यहाँ पर एक volume आय थी जिसको कि भी मने mark करके आपको बताया यह वाली range बट प्राइस देखे क्या किया है उसी range पर इसने closing दे दिया अपनी यह candle upside की तरफ गय थी और वहीं पर अपना price घूंटा रहो उसी जगह पर close हो गया इस वाज़े से इसके अंदर जो हमने revised target हमारे जो अचीव हुए थे 758.65 के अचीव हुए थे overall यह अपना आज का trade था I think आपको यह trade समझ में आया होगा use कीजे चोटे चोटे जो elements है daily जो हम videos upload करते हैं आप लोगों के लिए उसको देखिए उससे कुछ ना कुछ सीखने की समझने की कुशिश क्या कीजे जितना भी यूज सकते यह free के videos है free के videos से ही आप बहुत कुछ सीख सकते हो और किसी भी ऐसे segment से बचने की कुशिश कीजे जहां पर आप lots के अंदर काम कर रहो because मेरा ऐसा मानना है कि आप अगर equities को trade करना नहीं जानते तो आप के लिए कोई भी segment trade करना थोड़ा सा मुश्किल होगा इसलिए equities पर focus कीजे equities पर practice कीजे खूप सारी एक बार अगर आप इस field में काम जाब होगा तो आप किसी भी segment को trade कीजे आप successful हो जाओगे और अब हम लोग मिलते हैं अपने next trading session में तब दा के लिए thank you goodbye and we will meet again